Affine cipher का अभ्यास करने वाला है। सबसे पहले एक छोटी सी स्टोरी समझेंगे जो आगे के कॉन्सेप्ट समझने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, और उसके बाद डायरेक्टली न्यूमेरिकल के ऊपर जंप करेंगे। ठीक है, अब स्टोरी ये है कि वो हमारा अमन है और ये हमारी तन्वी है। अब अमन को एक मैसेज तन्वी को सेंड करना है, तो अभी अमन को जो मैसेज तन्वी को सेंड करना है वो मैसेज अमन कैसे सेंड करेगा? Via internet, right. But यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि internet is a very dangerous place. Internet के ऊपर अटैकर्स होता है और अगर अटैकर्स ने उस मैसेज के ऊपर अटैक कर दिया तो अटैकर्स उस मैसेज को रीड कर सकते हैं, जो कि अमन नहीं चाहता। अमन बस ये चाहता है कि उस मैसेज को सिर्फ और सिर्फ तन्वी पढ़े, वेरी प्राइवेट मैसेज, राइट। अब अमन ऐसा क्या करे जिससे अमन का ये मिशन सक्सेसफुल हो? ऐसा करने के लिए अमन सबसे पहले उस मैसेज को एनक्रिप्ट करेगा और फिर उस एनक्रिप्टेड मैसेज को सेंड करेगा टू तन्वी। ठीक है, अब ये प्रोसेस अमन कैसे करेगा? देखो, अमन के पास एक मैसेज है जिसको हम प्लेन टेक्स्ट कहेंगे, राइट। और अभी सेंड करने से पहले अमन उस मैसेज को एनक्रिप्ट करेगा विथ सम एनक्रिप्शन टेक्निक। बहुत सारी अलग-अलग एनक्रिप्शन टेक्निक्स होती है और उनमें से एक एनक्रिप्शन टेक्निक अमन यूज करेगा टू एनक्रिप्ट दैट मैसेज। तो in this case that encryption technique is affine cipher. ठीक है, अब मान लेते हैं कि Affine Cipher के मदद से अमन ने उस मैसेज को एनक्रिप्ट कर लिया और फिर वो मैसेज बन जाएगा एक एनक्रिप्टेड मैसेज। एनक्रिप्ट कर लिया इसका मतलब ये है कि अमन ने उस मैसेज को एक ऐसे फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया जो फॉर्म एक मशीन ही समझ सकता है और एक नॉर्मल इंसान नहीं समझ सकता। ठीक है, तो अभी उस फॉर्म में कन्वर्ट करने के बाद वो मैसेज एक एनक्रिप्टेड मैसेज हो जाएगा, राइट। या इस केस में उसको साइफर टेक्स्ट भी तुम कह सकते हो। अब वो एनक्रिप्टेड मैसेज या साइफर टेक्स्ट यहाँ से इंटरनेट के थ्रू यहाँ पे ट्रैवल करेगा टू तन्वीज कंप्यूटर या तन्वीज सिस्टम। और अभी तन्वी का जो सिस्टम है वो उसी टेक्निक का इस्तेमाल करके, मतलब basically in this case affine cipher का इस्तेमाल करके ही उस मैसेज को डिक्रिप्ट करेगा और फिर फाइनली वो मैसेज अपने नॉर्मल मैसेज के ऊपर वापस कन्वर्ट हो जाएगा और फिर तन्वी वो मैसेज पढ़ सकती है। तो बेसिकली ये कहानी है। अब हम ये समझते हैं कि Affine Cipher काम कैसे करता है। Let's say for example Aman को सेल ये मैसेज तन्वी को सेंड करना है। ठीक है, तो अभी सेल ये जो मैसेज है प्लेन टेक्स्ट हो गया, जो मैसेज सेंड करना होता है उस मैसेज को हम प्लेन टेक्स्ट कहते हैं। ओके, अब मैसेज को सेंड करने से पहले अमन उस मैसेज को एनक्रिप्ट करेगा विथ Affine Cipher. अब Affine Cipher के अंदर क्या होता है, इसके अंदर दो कीज होती है और ये जो दो कीज होती है उनकी वैल्यू सिर्फ और सिर्फ सेंडर को और रिसीवर को पता होती है और उनके अलावा और किसी को भी नहीं। ठीक है, तो अभी अमन उस मैसेज को एनक्रिप्ट करेगा। तो अभी Affine Cipher ये कहता है कि अगर तुम्हें एक मैसेज को एनक्रिप्ट करना है तो उसके लिए तुम्हें उस मैसेज के ऊपर इन दो फॉर्मूलेज का इस्तेमाल करना पड़ेगा और दोनों फॉर्मूलेज के अंदर एक एक की का इस्तेमाल किया जाता है। और अब कब कौन सी की का इस्तेमाल किया जाता है वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। बट बेसिकली तुम्हें अभी ये समझने की जरूरत है कि एनक्रिप्शन के टाइम पे इन दो फॉर्मूलेस का इस्तेमाल किया जाता है Affine Cipher के अंदर। अब मान लेते हैं कि Affine Cipher का इस्तेमाल हो चुका है और अभी वो जो मैसेज है वो साइफर टेक्स्ट या एनक्रिप्टेड मैसेज में बदल चुका है, ठीक है। अब वो एनक्रिप्टेड मैसेज यहाँ से यहाँ तक ट्रैवल करेगा और अभी जो तन्वी का सिस्टम है वो क्या करेगा, Affine Cipher का इस्तेमाल करके उस मैसेज को डिक्रिप्ट करेगा। तो Affine Cipher ये कहता है कि अगर तुम्हें मैसेज को डिक्रिप्ट करना है तो तुम्हें इन दो फॉर्मूलेस का इस्तेमाल करना पड़ेगा और दोनों फॉर्मूलेस के अंदर अलग-अलग कीज़ का इस्तेमाल होगा, ठीक है। और अभी तन्वी का कंप्यूटर जो है वो इन दो फॉर्मूलेस का इस्तेमाल करके उस मैसेज को डिक्रिप्ट कर लेगा और फिर फाइनली वो वापस एक नॉर्मल मैसेज के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा और फिर तन्वी उस मैसेज को पढ़ सकते हैं। तो बेसिकली ये Affine Cipher है। अब हमारा क्वेश्चन सॉल्व हम करते हैं जो कि बेसिकली उसी कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस्ड है जो हमने अभी अभी पढ़ा। अब यहाँ पे भी हमारे क्वेश्चन के अंदर use affine cipher with key seven and two, मैंने बोला था दो कीज होती है, तो यहाँ पे इस केस में वो दो कीज है seven and two, and encrypt and decrypt the message sell. हमें सेल ये मैसेज पहले एनक्रिप्ट करना है और उसके बाद डिक्रिप्ट करना है। इस क्वेश्चन का लिटरल मतलब ये है कि अमन जो है वो सेल ये मैसेज सेंड करना चाहता है और अभी ये फॉर्मूलेज अप्लाई करने के बाद वो एनक्रिप्टेड मैसेज क्या होगा ये हमें निकालना है, और फिर यहाँ पे जाने के बाद इन दो फॉर्मूलेज का इस्तेमाल होने के बाद वो डिक्रिप्टेड मैसेज क्या होगा जो कि ऑफकोर्स सेल, सेल ही होगा वापस, बट वो प्रोसेस क्या है वो हमें दिखाना है या वो हमें सॉल्व करना है इस क्वेश्चन के द्वारा, राइट। अब हम शुरू करते हैं। सबसे पहले क्या है, देखो प्लेन टेक्स्ट। प्लेन टेक्स्ट मतलब बेसिकली जो मैसेज अमन को सेल कर, सेंड करना है which is cell. तो यहाँ पे पी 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 मतलब plain text, plain text, plain text, plain text. तो यहाँ पे हम लिखेंगे S E L L, sell. Affine cipher के अंदर जो भी मैसेज होता है उस मैसेज के अंदर एक एक अल्फाबेट को कंसिडर करके काम होता है, ठीक है। तो जो भी प्रोसेस हम करेंगे एक एक अल्फाबेट के ऊपर करेंगे, पूरे के पूरे मैसेज के ऊपर नहीं कर सकते, राइट। तो इसलिए मैंने लिखा एस ई एल एल। अब हर एक अल्फाबेट किस नंबर को रिप्रेजेंट करता है वो हमें लिखना है। तो जो एस है वो 18 को रिप्रेजेंट करता है, S represents 18, E represents 4, L represents L, uh, 11 and again L है तो यहाँ पे 11 आएगा, राइट। तो अभी एस ई एल एल और उसके करस्पॉन्डिंग जो नंबर्स है वो हमने यहाँ पे लिख दिया है। अब ये जो मैसेज है वो अंदर जाएगा इस फॉर्मूले के अंदर। अब अगेन एक एक अल्फाबेट के ऊपर काम होने वाला है। तो P मतलब प्लेन टेक्स्ट, तो सबसे पहले S जो है वो इधर जाएगा, इसका मतलब, मतलब S नहीं जाएगा, उसका जो नंबर है वो जाएगा which is 18। तो P के जगह पे आ जाएगा 18 एंड K1 के जगह पे आ जाएगा K1 का वैल्यू which is 7। ये K1 का वैल्यू है, ये K2 का वैल्यू है, ओके। तो 18 into 7 that is 126 and that would be 126 mod 26।
अब 126 मॉड 26 हम कैल्सी की मदद से करेंगे। तो ये हमारा कैल्सी है, मेनू के अंदर जाएंगे, बेस एन ऑप्शन के अंदर हमें जाना है। अगर हमें 126 मॉड 26 करना है तो हमें करना पड़ेगा 126 minus 126 divided by 26 into 26 and the answer is 22। तो अभी जैसे कि तुमने देखा कि आंसर आता है 22, तो क्या मैं ये कह सकता हूँ कि for S the value of T is 22, right? तो इसीलिए हम यहाँ पे लिख देंगे 22। For S the value of T is 22, right? अब हम अगले अल्फ़ाबेट के ऊपर जंप करेंगे विच इज़ ई। अब ई पी के जगह पे जाएगा, मतलब बेसिकली ई का जो नंबर है 4 वो पी के जगह पे जाएगा, that would be 4 into K one that is 4 into 7 that is 28, that would be 28 mod 26। अब हम 28 मॉड 26 कैल्सी की मदद से करेंगे। तो ये हमारा कैल्सी है, मेनू के अंदर जाएंगे, बेस एन ऑप्शन के अंदर जाएंगे। तो अब हमें 28 मॉड 26 करना है, तो that would be 28 minus 28 divided by 26 into 26 and the answer is 2। तो अभी जैसे कि तुमने देखा कि आंसर आता है 2, तो क्या मैं ये कह सकता हूँ कि for E the value of T is 2, right? तो इसीलिए for E the value of T would be यहाँ पे हम 2 लिख देंगे। अब L अंदर जाएगा, मतलब बेसिकली L का जो नंबर है वो अंदर जाएगा, that is 11, that would be 11 into K one, that would be 11 into 7, क्योंकि के वन का वैल्यू 7 है, तो 11 into 7 that is 77 and that would be 77 mod 26। अब हमें 77 मॉड 26 करना है, तो मेनू के अंदर जाएंगे base N and 77 minus 77 divided by 26 into 26 and the answer is 25। तो अभी जैसे कि तुमने देखा कि आंसर आता है 25, तो क्या मैं ये कह सकता हूँ कि for L the value of T is 25, right? तो इसीलिए यहाँ पे हम लिखेंगे 25 एंड अगेन एल एल है तो अगले एल का भी वैल्यू सेम ही आएगा, तो इसीलिए यहाँ पे भी हम 25 लिख देंगे। अब ये जितने भी टी की वैल्यूज़ है, मतलब बेसिकली ये चार, ये चारों के चारों इसके अंदर जाएंगे, सिंपल एज दैट। तो मतलब बेसिकली हमें इन चारों वैल्यूज़ के अंदर बस के टू अभी ऐड करना है, दैट इज के टू क्या है 2, तो यहाँ पे हमें बस plus two plus two plus two plus two करना है, करना है और हर बार मॉड से 26 करना है। तो मतलब that would be 22 plus 2 that is 24 mod 26, 4 mod 26, 27 mod 26, 27 mod 26, right? और फिर हमारे सी की वैल्यूज निकलेंगी। तो अभी सबसे पहले 24 मॉड 26 हम करेंगे। तो अभी हमें 24 मॉड 26 करना है, so that would be 24 minus 24 divided by 26 into 26 and the answer is 24। तो अभी जैसे कि तुमने देखा कि आंसर 24 आता है, इसलिए यहाँ पे हम लिखेंगे 24। अब यहाँ पे 4 मॉड 26 करेंगे, तो अब हमें 4 मॉड 26 करना है, तो that would be 4 minus 4 divided by 26 into 26 and the answer is 4। अब आंसर आया 4, इसलिए हम यहाँ पे लिखेंगे 4। और अब हम 27 मॉड 26 करेंगे। अब हमें 27 मॉड 26 करना है, so that would be 27 Minus twenty seven divided by twenty six into twenty six and the answer is one. तो आंसर आया वन, इसलिए हम यहाँ पे लिखेंगे वन एंड यहाँ पे भी ट्वेंटी सेवन है तो that would be again twenty seven mod twenty six and यहाँ का आंसर भी वन आ जाएगा। तो बेसिकली हमारे पास सारे के सारी सी की वैल्यूज आ चुकी है और अब हम इन्हें वापस अपने अल्फ़ाबेट्स के अंदर कन्वर्ट करेंगे। तो 24 क्या है, 24 इज वाई, तो यहाँ पे हम लिखेंगे वाई, उसके बाद है 4, सो दैट वुड बी 4 क्या है, 4 ई को रिप्रेजेंट करता है, दैट इज ई, एंड उसके बाद 1 1, दैट इज मतलब बेसिकली बी बी। तो इसका मतलब बेसिकली ये है कि सेल इस मैसेज के ऊपर जब तुम Affine Cipher या एनक्रिप्शन टेक्निक अप्लाई करके इस मैसेज को एनक्रिप्ट करोगे तब तुम्हारा ये मैसेज वाई ई बी बी इस एनक्रिप्टेड मैसेज में कन्वर्ट हो जाएगा। अब वाई ई बी बी ये एनक्रिप्टेड मैसेज यहाँ से यहाँ पे सेंड हो जाएगा। अब मुझे एक चीज़ बताओ कि अगर बीच में किसी अटैकर ने उस मैसेज को उठा भी लिया तो क्या वो अटैकर उस मैसेज को रीड करके समझ पाएगा कि अमन को तन्वी को क्या सेंड करना है? नहीं, क्योंकि वो तो वाई ई बी बी है, समझ के बाहर है, राइट। अब ये मैसेज यहाँ से यहाँ तक पहुँचेगा, मतलब मैं इधर वाई ई बी बी लिख देता हूँ, मतलब बेसिकली ये सारे के सारे सी के वैल्यूज हैं, ओके। एंड अब इन दो फॉर्मूलेज का इस्तेमाल करेंगे उस मैसेज को डिक्रिप्ट करने के लिए, ठीक है। तो अभी वहाँ पे इसलिए मैंने टी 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 लिखा है और यहाँ पे मैं वाई ई बी बी लिख देता हूँ क्योंकि इनके ही करस्पॉन्डिंग अल्फ़ाबेट्स वो है, ओके। अब हम इस फॉर्मूला का इस्तेमाल करेंगे तो सबसे पहले क्या है, सी माइनस के टू, तो अभी सी क्या है 24, राइट। तो 24 माइनस के टू, के टू क्या है 2, तो 24 minus two that is 22 and that would be 22 mod 26। अब हमें 22 मॉड 26 करना है, so that would be 22 minus 22 divided by 26 into 26 and the answer is 22। तो अभी जैसे कि तुमने देखा कि 22 मॉड 26 आता है 22, इसलिए यहाँ पे मैं लिखूंगा 22। तो इसका मतलब ये है कि y जब इस फॉर्मूले के अंदर जाएगा, so for this alphabet the value of t is 22। उसके बाद e के साथ भी ऐसे ही करेंगे हम लोग, e अंदर जाएगा, सो दैट वुड बी मतलब बेसिकली e का c का वैल्यू, ठीक है। तो e का c का वैल्यू है 4, तो 4 minus K two that is 4 minus two that is 2 and 2 mod 26। अब हमें 2 मॉड 26 करना है, so that would be 2 minus 2 divided by 26 into 26 and the answer is 2। अब जैसे कि आंसर 2 आता है, इसीलिए इसका मतलब for E the value of T is 2 and answer is, यहाँ पे हम 2 लिख देंगे। एंड उसके बाद बी के साथ भी हम ऐसा करेंगे तो बी अंदर जाएगा, मतलब बेसिकली बी का सी का वैल्यू अंदर जाएगा, दैट इज बेसिकली 1 अंदर जाएगा, so that is 1 minus 2 that is 1 minus 2 क्या होता है minus 1, that would be minus 1 mod 26। अब हमें माइनस 1 मॉड 26 करना है, so that would be minus 1 minus of minus 1 divided by 26 into twenty six and the answer is minus one. तो अभी जैसे कि तुमने देखा कि आंसर आता है माइनस वन, तो यहाँ पे हम लिखेंगे minus one, but minus one तो कोई अल्फ़ाबेट है ही नहीं, राइट। तो जब माइनस वन अल्फ़ाबेट आता है तब हमें 26 माइनस वन करना होता है, ठीक है। तो 26 माइनस वन क्या होता है, 25, और इसीलिए हम यहाँ पे लिखेंगे 25, ओके, माइनस वन नहीं लिखेंगे। और अगेन यहाँ पे वन वन रिपीट हो रहा है, इसलिए यहाँ पे भी हम 25 लिख देंगे, ठीक है। तो बेसिकली ये सारी की सारी टी की वैल्यूज हमारे पास आ चुकी है। अब यही टी की वैल्यूज हम इसके अंदर डालेंगे और फाइनली वो डिक्रिप्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे एक दिक्कत है, और दिक्कत ये है कि इस फॉर्मूले के अंदर ये के वन इनवर्स है और इस के वन इनवर्स का वैल्यू हमें फाइंड आउट करना पड़ता है। अब अगर हमें इस के वन इनवर्स का वैल्यू फाइंड आउट करना है तो उसके लिए हमें एक झोल करना पड़ेगा, और अब वो झोल क्या है वो मैं आपको समझाऊंगा। अब मैं तुम्हें वो प्रोसेस दिखाने वाला हूँ जिस प्रोसेस की मदद से हम इस के वन इनवर्स का वैल्यू निकालने वाले हैं, ठीक है। एंड then वो के वन इनवर्स का वैल्यू निकालने के बाद हमें बस उस वैल्यू को डालना है और सॉल्व करना है, दैट्स इट। बात का पार्ट बहुत ज़्यादा ईजी है, ओके। अब आगे बढ़ते हैं। देखो हमें दो टेबल्स बनाने हैं, ओके। क्यू यानी कि quotient R one R two, R मतलब remainder, right. T one T two और टी वो इस फॉर्मूले से आते हैं, ये हमारा फॉर्मूला है, ओके। अब तुम्हें लिखना है 26 और 7। 26 कहाँ से आया, नंबर ऑफ अल्फाबेट्स 26, और 7 इज द की, क्योंकि के वन का हमें निकालना है, राइट। तो के वन सेवन है, ओके। अब हमें इन दोनों का डिवीजन करना है, so that is 26 divided by 7, 177, 2 7 14, 3 7 21, so 3 7 21, and उसके बाद माइनस करो, आंसर आएगा 5। मजे करो। Quotient is 3 and remainder is 5। Left shift perform होगा, ओके। ये 7 इधर आ जाएगा और ये 5 इधर आ जाएगा। Again division bro, then 7 5, 1 5 ज़ा 5, minus 7 minus 5 that is 2, quotient 1, remainder 2. Again left shift 5 and 2, okay. Again division 5 2, 2 2 ज़ा 4, 5 minus 4 1, quotient 2 and remainder 1, okay. Again अभी लेफ्ट शिफ्ट परफॉर्म होगा, ये इधर आएगा और ये इधर आ जाएगा, ओके। ये थोड़ा सा रफ कर लेता हूँ आगे की डिविजन्स, अ, करने के लिए।
सो अभी इन दोनों का भी डिवीजन होगा। So that is one two, one two ज़ा two, so two minus zero, quotient is two and remainder is zero. Left shift, ये वन यहाँ पे आ जाएगा एंड ये ज़ीरो यहाँ पे आ जाएगा। बस अब हमें स्टॉप करना है, यहाँ पे वन आ गया ना, स्टॉप कर दो। ओके, अब हम इस टेबल के ऊपर जंप करेंगे। अब यहाँ पे हमेशा ये वैल्यू ज़ीरो होता है और ये वैल्यू वन होता है। मैं बस पहले वाले कॉलम आई मीन रो की बात कर रहा हूँ, ठीक है। अब टी के ऊपर जंप करते हैं। हमें बस फर्स्ट लाइन अगर हम कर रहे हैं तो फर्स्ट लाइन की वैल्यूज इसके अंदर डालनी है, आंसर निकालना है, खुश रहना है, ठीक है, बस इतना करना है। सेकंड लाइन के ऊपर अगर हम बात कर रहे हैं तो सेकंड लाइन की वैल्यूज उस फॉर्मूले के अंदर डालनी है, आंसर निकालना है, खुश रहना है, ठीक है। अब देखो टी वन का क्या वैल्यू है, zero, so zero minus what the hell is Q, Q is three and उसके बाद into T two, what the hell is T two, T two is one. Okay, calculate करो, माइनस थ्री आंसर आता है, माइनस थ्री यहाँ पे डालेंगे, खुश रहेंगे। तो अभी पहला लाइन हो गया। अब हम लेफ्ट शिफ्ट परफॉर्म करेंगे, ये वन इधर आ जाएगा और ये माइनस थ्री इधर आ जाएगा, राइट। अब हम सेकंड लाइन के ऊपर जंप करें तो बेसिकली अब हमने सेकंड लाइन के ऊपर जंप करा। अब हम सेकंड लाइन के वैल्यूज इस फॉर्मूले के अंदर डालेंगे। What the hell is T one, T one is one, so यहाँ पे हम लिखेंगे one minus what the hell is Q, Q is one and उसके बाद into T two, right. What the hell is T two, T two is minus three, calculate करो, that is minus three, that is one minus of minus three, that is one plus three and that is four. खुश रहो। ओके, अब left shift minus three four, minus three and four. Again third line के ऊपर हमने जंप किया है, थर्ड लाइन की वैल्यूज उसके अंदर डालेंगे। ओके, तो अभी टी वन क्या है, what the hell is T one, T one is minus three, so that is minus three minus Q into T two, what the hell is Q, Q is two and उसके बाद into T two, what the hell is T two, T two is four, right. And यहाँ पे two into four that is eight, that is minus three minus eight, minus three minus eight is, um, eleven. Okay, so that is minus eleven, of course, minus three minus eight minus eleven. Okay, so यहाँ पे हम लिखेंगे minus eleven, left shift bro, four and minus eleven, ये फोर एंड माइनस इलेवन। ओके, तो बेसिकली अब हम अगली लाइन के ऊपर जंप कर चुके हैं और अब हम इस लाइन के जो वैल्यूज़ है वो उस फॉर्मूले के अंदर डालेंगे। So what the hell is T one, T one is four and minus Q, what the hell is Q, Q is two and into what the hell is T two, T two is minus eleven, so minus eleven. Calculate करो, minus Into two that is minus twenty two and four minus of minus twenty two that is four plus twenty two and that is twenty six. So यहाँ पे हम लिखेंगे twenty six. Again left shift perform होगा माइनस इलेवन एंड ट्वेंटी सिक्स, यहाँ से यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ से यहाँ पे आ जाएगा बस। अब आगे आपको कुछ भी नहीं करना है क्योंकि आपको वन का करस्पॉन्डिंग वैल्यू मिल चुका है। तो अभी वन का करस्पॉन्डिंग वैल्यू जो है वो है माइनस इलेवन। ओके, अब क्योंकि ये माइनस इलेवन है, अब माइनस इलेवन तो कुछ है ही नहीं यहाँ पे, राइट। तो माइनस इलेवन जब आता है या माइनस कोई वैल्यू आती है तब हमें ट्वेंटी सिक्स माइनस दैट करना है। ओके, मतलब बेसिकली माइनस इलेवन है तो ट्वेंटी सिक्स में से हम इलेवन निकाल देंगे, लाइक ट्वेंटी सिक्स माइनस इलेवन ऐसे। ओके, तो twenty six minus eleven is fifteen, right. तो इसका मतलब ये है कि के वन इनवर्स का वैल्यू जो है वो है फिफ्टीन। ओके, सो हम यहाँ पे लिखेंगे K one inverse is equal to fifteen. अब इसी वैल्यू को हम आगे इस्तेमाल करने वाले हैं। अब एक बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़, ये जो पूरा का पूरा प्रोसेस हमने किया था के वन इनवर्स का वैल्यू निकालने के लिए, वो पूरा का पूरा प्रोसेस करने से पहले आपको ये चेक करना है कि क्या G C D seven and twenty six की वैल्यू वन आती है। अगर इसकी वैल्यू वन आती है तो ही आपको पूरा का पूरा प्रोसेस करना है, नहीं आती तो वहीं पे आपको रुक जाना है, ठीक है। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि अगर इसका वैल्यू वन आता है तो इसका मतलब के वन इनवर्स का वैल्यू एग्जिस्ट करता है, और अगर इसका वैल्यू वन नहीं आती तो आता तो इसका मतलब के वन इनवर्स का वैल्यू एग्जिस्ट नहीं करता। तो अगर इसका वैल्यू एग्जिस्ट ही नहीं करता तो फिर वो प्रोसेस करने की जरूरत ही क्या, तो बेसिकली आप वहीं पे रुक जाओ, राइट। बट अभी हमारे केस में G C D seven and twenty six की वैल्यू वन आती है, इसलिए हमने वो पूरा का पूरा प्रोसेस किया और उससे हमें के वन इनवर्स का वैल्यू मिला और अब हम आगे का सम सॉल्व कर रहे हैं। और अब शायद से आप ये भी पूछ सकते हो कि इसको कैलकुलेट कैसे करते हैं। इसको कैलकुलेट कैल्सी की मदद से ही करते हैं। अगर आप यूट्यूब पे सर्च करोगे कि how to calculate the G C D of two numbers तो आपको वीडियोस मिल जाएंगे, आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। It is very easy basically. अब हम आगे बढ़ते हैं, हमें वैल्यू मिल चुकी है और यहाँ पे सेवन और ट्वेंटी सिक्स कहाँ से आया, सेवन की का यानी कि बेसिकली के वन का वैल्यू ही है और twenty six number of alphabets. Okay, अब हम आगे बढ़ते हैं। पी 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 पी, अब हमें बेसिकली प्लेन टेक्स्ट निकालना है। ये स्टेप तो हो गया, ओके, ये, ये स्टेप उधर ही हो गया था। एंड अभी पी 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 मतलब basically plain text plain text plain text plain text, हर अल्फाबेट का हम निकालने वाले हैं। तो टी की सारी की सारी वैल्यूज हमें पता है, that is twenty two, two, twenty five and twenty five, हमें बस वो यहाँ पे डालनी है और हर बार हर वैल्यू को फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करके मॉड ट्वेंटी सिक्स करना है, दैट्स इट. ओके, तो सबसे पहले जंप करते हैं हमारे ट्वेंटी टू के ऊपर, तो ट्वेंटी टू अंदर जाएगा। ओके, तो twenty two into K one inverse that is fifteen, तो that is twenty two into fifteen mod twenty six. तो अभी हमें twenty two into fifteen mod twenty six करना है। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि ट्वेंटी टू इंटू फिफ्टीन का वैल्यू आता क्या है। तो ट्वेंटी टू into 15 is 330, तो इसीलिए हम इधर जाएंगे बेस एन में, तो that is 330 minus 330 divided by 26 into 26, right, and the answer is 18। तो अभी तुमने जैसे कि देखा कि इसका आंसर आता है 18, इसलिए हम यहाँ पे लिख देंगे 18 और उसके बाद नेक्स्ट विच इज़ 2, तो यहाँ पे 2 जाएगा and 2 into 15 that is 30 and that would be 30 mod 26। तो अभी हमें 2 into 15 mod 26 करना है, तो 2 into 15 that is 30, that is 30 mod 26, so that would be 30 minus 30 divided by 26 into 26 and the answer is 4। अब जैसे कि तुमने देखा कि आंसर आता है 4 और इसीलिए हम यहाँ पे लिख देंगे 4, क्योंकि मतलब बेसिकली प्लेन टेक्स्ट ही है ना, तो इसीलिए प्लेन टेक्स्ट प्लेन टेक्स्ट लिखा है। I guess मैंने बताया था। एनीवे आगे बढ़ते हैं। Next is 25, that is 25 into 15, जो भी आंसर आता है मैं आपको कैलसी में करके बताऊंगा, एंड that answer mod 26। अब हमें 25 इंटू 15 मॉड 26 करना है। सो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि 25 इंटू 15 की वैल्यू क्या आती है, so that is 25 into 15 and the answer is 375। So यहाँ पे जाएंगे बेस एन में and that would be 375 minus 375 divided by 26 into 26 and the answer is 11। तो अभी जैसे कि तुमने देखा कि आंसर आता है 11, इसलिए हम यहाँ पे लिख देंगे 11 एंड लाइक ये दोनों लेटर्स सेम है, आखिरी के जो दो लेटर्स है वो सेम है, लाइक एस ई एल एल, तो आखिरी के दो लेटर्स सेम है, राइट, तो इसलिए यहाँ पे भी 11 लिखा जाएगा। अब अगर तुम करस्पॉन्डिंग अल्फ़ाबेट्स देखोगे तो 18 का करस्पॉन्डिंग अल्फ़ाबेट है एस, राइट, उसके बाद 4 का करस्पॉन्डिंग अल्फ़ाबेट है किधर गया ई, एंड उसके बाद 11 का करस्पॉन्डिंग अल्फ़ाबेट है एल, एंड उसके बाद एल का करस्पॉन्डिंग अल्फ़ाबेट है एल, ठीक है, सॉरी फॉर दिस, ई दिख रहा है ये एल, ओके, एंड ये जो एस ई एल एल है ये मैसेज डिक्रिप्ट होके वापस तन्वी को मिल जाएगा और यही मैसेज हमारे अमन ने सेंड किया था। अब एक बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़, अगर आप एग्जाम के लिए वीडियो देख रहे हो तो एग्जाम के अंदर P P P P T T T T ऐसा मत लिखो, पी के जगह पे प्रॉपरली प्लेन टेक्स्ट, यहाँ पे फॉर्मूला, उस फॉर्मूले के अंदर वैल्यूज डालो, फिर आंसर निकालो, ऐसा करो। यहाँ पे जगह नहीं है इसीलिए मुझे ऐसा करना पड़ा, बट अगर आपको इसमें और ज़्यादा हेल्प चाहिए तो नोट्स के अंदर मैंने ऐसे एग्जाम्पल्स बहुत सारे सॉल्व करके रखे हैं, तो उसमें से एक एग्जाम्पल का मैं फोटोग्राफ यहाँ पे ऐड कर दूंगा, उससे आप हेल्प ले सकते हो। और यह हमारा Playlist है, इस Playlist में आपको इस सब्जेक्ट से रिलेटेड सारे के सारे वीडियोस मिल जाएंगे। Thank you.